दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel film का जुनून पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे साल 2004 की वह 15 बड़ी फिल्में जिसने बॉक्स ऑफिस पर इस साल सबसे ज़्यादा कमाई की थी। तो आइए सीरियल क्रम से इन फिल्मों को देखते हैं। शुरुआत करता हूं 15 नंबर की फिल्म से। फिल्म का नाम था दीवार। 25 जून 2004 को यह फिल्म मार्केट में आ गई थी। 25 जून 2004 के दिन यह फिल्म रिलीज हुई थी। फिल्म के मुख्य किरदार में अमिताभ बच्चन, संजय दत्त, अक्षय खन्ना, पीयूष मिश्रा और अमृता राव थी। फिल्म के डायरेक्टर थे मिलन लुथरिया। बजट था फिल्म का लगभग 21 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 13 करोड़ 24 लाख के लगभग कमाई की थी। फिल्म ने वर्ल्ड वाइड से करीब 22 करोड़ की कमाई की। इस तरह से यह फिल्म अपना बजट का पैसा भी निकाल नहीं पाई और डिजास्टर थी। 14 नंबर की फिल्म थी युवा। 21 मई 2004 को यह फिल्म रिलीज हो गई थी। अजय देवगन, अभिषेक बच्चन, विवेक ओबराय, रानी मुखर्जी और करीना कपूर फिल्म में मौजूद थी। फिल्म के डायरेक्टर थे मणि रत्नम। बजट था फिल्म का लगभग 11 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 14 करोड़ 8 लाख की कमाई कर ली थी। वहीं वर्ल्ड वाइड से 23 करोड़ 37 लाख की फिल्म ने कमाई की। इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज थी। 13 नंबर की फिल्म थी गर्व। 9 जुलाई 2004 को यह फिल्म रिलीज हुई थी। फिल्म में सलमान खान, शिल्पा शेट्टी, अरबाज खान और अमरीश पुरी थे। फिल्म के डायरेक्टर थे पुनीत इस्सर। बजट था लगभग 17 करोड़ का। वहीं इंडिया से 14 करोड़ 38 लाख के आसपास कमाई हो गई थी। वर्ल्ड वाइड से 23 करोड़ 48 लाख की कमाई हुई और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज थी। 12 नंबर की फिल्म थी मर्डर। 2 अप्रैल 2004 को यह फिल्म रिलीज हुई थी। इमरान हाशमी, मल्लिका शेरावत, अस्मित पटेल फिल्म के लीड रोल में थे। फिल्म के डायरेक्टर थे अनुराग बसु। बजट था लगभग 5 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 14 करोड़ 82 लाख की कमाई की। वहीं पूरे वर्ल्ड वाइड से 21 करोड़ 13 लाख की कमाई की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट थी। 11वीं फिल्म है ऐतराज। 12 नवंबर 2004 को यह फिल्म रिलीज हुई थी। अक्षय कुमार, प्रियंका चोपड़ा, करीना कपूर फिल्म के लीड रोल में थी। फिल्म के डायरेक्टर थे अब्बास मस्तान। बजट था लगभग 11 करोड़ का और इंडिया से फिल्म ने लगभग 15 करोड़ 56 लाख की कमाई की। वहीं पूरे वर्ल्ड वाइड से 26 करोड़ 3 लाख की कमाई की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज थी। 10 नंबर की फिल्म है स्वदेश। 17 दिसंबर 2004 को फिल्म रिलीज होती है। शाहरुख खान, गायत्री जोशी फिल्म के लीड रोल में थी। फिल्म के डायरेक्टर थे आशुतोष गोवारिकर। बजट था लगभग 20 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 16 करोड़ 13 लाख की कमाई की। वहीं पूरे वर्ल्ड वाइड से 33 करोड़ 61 लाख की फिल्म ने कमाई की और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप थी।
9 नंबर की फिल्म है मस्ती। 9 अप्रैल 2004 को फिल्म रिलीज हुई थी। अजय देवगन, रितेश देशमुख, विवेक ओबराय, आफ्ताब शिवदासनी और लारा दत्ता फिल्म के लीड रोल में थी। फिल्म के डायरेक्टर थे इंद्र कुमार। बजट था लगभग 10 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 20 करोड़ 26 लाख की कमाई की, वहीं पूरे वर्ल्ड वाइड से 34 करोड़ 14 लाख की फिल्म ने कमाई की। इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट थी। 8 नंबर की फिल्म थी हलचल। 26 नवंबर 2004 को फिल्म रिलीज हुई थी। अक्षय खन्ना, करीना कपूर, सुनील शेट्टी, परेश रावल, अरशद वारसी, अमरीश पुरी, जैकी श्रॉफ और अरबाज खान फिल्म में थे। फिल्म के डायरेक्टर थे प्रियदर्शन। बजट था लगभग 10 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से करीब 20 करोड़ 10 लाख की कमाई की, वहीं पूरे वर्ल्ड वाइड से 31 करोड़ 37 लाख की फिल्म ने कमाई की थी। इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट थी। 7 नंबर की फिल्म है हम तुम। 28 मई 2004 को फिल्म रिलीज होती है। सैफ अली खान, रानी मुखर्जी, किरण खेर और ऋषि कपूर फिल्म के लीड रोल में थे। फिल्म के डायरेक्टर थे कुणाल कोहली। बजट था लगभग 8 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 21 करोड़ 46 लाख की कमाई की। पूरे वर्ल्ड वाइड से 41 करोड़ 38 लाख की फिल्म ने कमाई कर ली थी और इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट थी। 6 नंबर की फिल्म है लक्ष्य। 18 जून 2004 को फिल्म रिलीज हुई थी। अमिताभ बच्चन, ऋतिक रोशन और प्रीति चिंटा फिल्म के लीड रोल में थी। फिल्म के डायरेक्टर थे फरहान अख्तर। बजट था लगभग 30 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 23 करोड़ 39 लाख की कमाई की। पूरे वर्ल्ड वाइड से 40 करोड़ 13 लाख की फिल्म ने कमाई कर ली थी और इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप थी। पांचवी फिल्म थी खाकी। 23 जनवरी 2004 को फिल्म रिलीज हुई थी। अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार, देवगन, ऐश्वर्या राय, तुषार कपूर फिल्म के लीड रोल में थे। फिल्म के डायरेक्टर थे राजकुमार संतोषी। बजट था लगभग 26 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 25 करोड़ 84 लाख की कमाई की और वहीं वर्ल्ड वाइड से 45 करोड़ की कमाई की थी। इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज थी। चौथी फिल्म थी Mujhse Shaadi Karogi. 30 जुलाई 2004 को यह फिल्म रिलीज हुई थी। सलमान खान, अक्षय कुमार, प्रियंका चोपड़ा, अमरीश पुरी, राजपाल यादव फिल्म के लीड रोल में थे। डायरेक्टर थे फिल्म के डेविड धवन। बजट था लगभग 19 करोड़ का। वहीं इंडिया से 29 करोड़ 24 लाख की कमाई हुई। वर्ल्ड वाइड से 55 करोड़ 57 लाख की फिल्म ने कमाई की थी। इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट थी। तीसरी फिल्म थी धूम। 27 अगस्त 2004 को फिल्म रिलीज हुई थी। फिल्म के लीड रोल में जॉन अब्राहम, अभिषेक बच्चन, उदय चोपड़ा, ईशा देओल और रिमी सेन थी। फिल्म के डायरेक्टर थे संजय गढ़वी। बजट था लगभग 11 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 31 करोड़ 45 लाख की कमाई की। वहीं पूरे वर्ल्ड वाइड से 48 करोड़ 83 लाख की फिल्म ने कमाई की थी और इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट थी। दूसरी फिल्म थी मैं हूं ना।
30 अप्रैल 2004 को फिल्म रिलीज हुई थी। शाहरुख खान, सुनील शेट्टी, अमृता राव और सुष्मिता सेन फिल्म के लीड रोल में थी। फिल्म के डायरेक्टर फराह खान थे। बजट था लगभग 25 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 37 करोड़ 30 लाख की कमाई की, वर्ल्ड वाइड से 70 करोड़ 40 लाख की कमाई कर ली थी और इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट थी। पहली फिल्म थी इस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली वीर ज़ारा। 21 नवंबर 2004 को फिल्म रिलीज होती है। शाहरुख खान, प्रीति जिंटा, रानी मुखर्जी, बोमन ईरानी, अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी, मनोज बाजपेयी फिल्म के लीड रोल में थे। फिल्म के डायरेक्टर थे यश चोपड़ा। बजट था लगभग 22 करोड़ का। फिल्म ने इंडिया बॉक्स ऑफिस से 42 करोड़ 40 लाख की कमाई की थी। वहीं पूरे वर्ल्ड वाइड से 95 करोड़ 40 लाख की फिल्म ने कमाई की थी। इस तरह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट थी।